ये आकाशवाणी है। अब आप हरि संधू से समाचार सुनिए। सरकार न्यायमूर्ति वर्मा समिति की सिफारिशों को लागू करने को सर्वोच्च प्राथमिकता देगी। केंद्रीय विधि और न्याय मंत्री अश्विनी कुमार ने कल मुंबई में कहा कि न्याय मिलने में प्रक्रियागत कमियों को दूर करने और तेजी से न्याय दिलाने पर जोर दिया जाएगा। केंद्र ने अधीनस्थ न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या 10 प्रतिशत बढ़ाने को मंजूरी दे दी है। श्री अश्विनी कुमार ने कहा कि पंचायत स्तर पर ग्राम न्यायालयों की स्थापना की जा रही है। वर्मा समिति ने बलात्कार और हत्या के मामले में 20 वर्ष तक जेल की सजा की सिफारिश की है। सामूहिक दुष्कर्म मामले में आजीवन कारावास की सजा की सिफारिश की गई है। उच्चतम न्यायालय के पूर्व प्रधान न्यायाधीश न्यायमूर्ति जे एस वर्मा की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय समिति ने 630 पृष्ठों की रिपोर्ट कल सरकार को सौंपी। पुलिस और सरकारी कर्मचारियों सहित सभी बलात्कारियों को अधिक सजा देने की सिफारिश की गई है। न्यायमूर्ति वर्मा ने कहा कि बलात्कारियों को मृत्युदंड देने की सिफारिशें नहीं की गई हैं, क्योंकि कई महिला संगठनों ने इसका विरोध किया था। वर्मा समिति ने किशोर न्याय अधिनियम में नाबालिग की वर्तमान आयु 18 वर्ष बनाए रखने का ही सुझाव दिया है। दिल्ली में 16 दिसंबर के सामूहिक दुष्कर्म की घटना के बाद वर्मा समिति का गठन किया गया था। उच्चतम न्यायालय ने उन्नीस में हरियाणा के डबवाली में डीएवी स्कूल के वार्षिक उत्सव के दौरान लगी आग में मारे गए लोगों के परिवारों के लिए 33 करोड़ रुपए के मुआवजे के फैसले को सही ठहराया है। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने डीएवी स्कूल प्रबंधन समिति को आदेश दिया था कि वो 33 करोड़ रुपए का मुआवजा दे, बाकी 22 करोड़ रुपए देने का आदेश हरियाणा सरकार को दिया गया था। डीएवी प्रबंध समिति ने फैसले के विरोध में उच्चतम न्यायालय में अपील की थी। अमेरिका ने मुंबई आतंकी हमले और अन्य आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त होने के लिए अमेरिका में जन्मे लश्कर तैयबा के आतंकवादी डेविड हेडली को 30 से 35 साल कैद की सजा की मांग की है। मामले की सुनवाई कर रही शिकागो की एक अदालत आज अपना फैसला सुनाएगी। अमेरिका सरकार ने कहा कि हेडली ने मुंबई में जघन्य आतंकी हमले की साजिश रचने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। भारत ने हेडली के प्रत्यर्पण से अमेरिका के इनकार पर निराशा जाहिर की है। विदेश मंत्री सलमान खुर्शीद ने कहा कि सरकार हेडली को भारत लाने की मांग जारी रखेगी। उत्तर प्रदेश में जिला मजिस्ट्रेटों को अधिकार दिए गए हैं कि वो दोषी कैदियों को बहत्तर घंटे तक पैरोल पर छोड़ सकते हैं। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की अध्यक्षता में कल राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में ये फैसला किया गया। कैबिनेट ने इस संबंध में नियमों में संशोधन को मंजूरी दे दी है। अब संबंधित जिला मजिस्ट्रेट कैदियों को सगे रिश्तेदारों की शादियों और अंतिम संस्कार में जाने के लिए पैरोल पर छोड़ सकते हैं। औपचारिक क्षेत्र के किसी रोजगार में प्रवेश करने वाले व्यक्तियों को मार्च से कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में नामांकन कराने से पहले विशिष्ट पहचान यानी आधार संख्या लेनी पड़ेगी। संगठन नियोक्ताओं से अलग अपने सदस्यों को उनकी खाता संख्या जारी करने के लिए आधार का इस्तेमाल करेगा।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वैश्विक अर्थव्यवस्था की लगातार मजबूती को देखते हुए वर्ष 2013 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर पाँच दशमलव नौ प्रतिशत निर्धारित की है। अगले वर्ष के लिए और भी ऊंची वृद्धि दर छह दशमलव चार प्रतिशत का अनुमान लगाया गया है। इस साल वैश्विक वृद्धि दर साढ़े तीन प्रतिशत रहने की उम्मीद है। आज राष्ट्रीय बालिका दिवस है। इसका मुख्य उद्देश्य समाज में बालिकाओं के प्रति जागरूकता को बढ़ाना है ताकि उन्हें उचित सम्मान मिल सके। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय देश में बालिकाओं के घटते हुए अनुपात की समस्या से निपटने के लिए बहुपक्षीय दृष्टिकोण अपना रहा है। जाने माने भारतीय वैज्ञानिक doctor C N R Rao को भारत चीन वैज्ञानिक सहयोग को बढ़ावा देने में उल्लेखनीय योगदान के लिए चीन के सर्वोच्च विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।